Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग algo trading के बारे में बात करने वाले हैं। जिस तरीके से हमने प्लेलिस्ट चालू की थी algo trading की, वहां पे हम लोगों ने तीन वीडियोस ऑलरेडी बनाए थे और कुछ लाइव वीडियोस में मैंने आप लोगों को करके दिखाया, लाइव ट्रेडिंग करके दिखाया। तो फ्रेंड्स, अभी इस जर्नी को हम लोग कंटिन्यू करते हैं और डिटेल में देखते हैं आगे वाली चीजें। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हो और ऑल का बटन भी जरूर सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे आप प्लेलिस्ट में आके चेक करोगे तो यहाँ पे आपको तीनों के तीनों वीडियोस पहले वाले मिल जाएंगे, जहां पे हम लोगों ने डिस्कस किया कि algo trading एक्चुअली क्या होता है, उसका इंट्रोडक्शन क्या है, then what are the different platforms available in India for the algo trading, जो भी फेमस प्लेटफॉर्म है वो हम लोगों ने सब डिस्कस किए और कौन से प्लेटफॉर्म के क्या एडवांटेज है, कौन सी लिमिटेशन है, वो भी हम लोगों ने यहाँ पे डिटेल में डिस्कस किया। उसके बाद में मैंने आप लोगों को algo trading थ्रू एक स्ट्रेटेजी डिप्लॉय करके दिखाई, वो किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से अगर आपको कोई एरर्स आते हैं तो किस तरीके से इंफॉर्मेशन आती है, आप किस तरीके से मैनेज कर सकते हो, वो सारी चीजें हम लोगों ने इस वीडियो में डिस्कस की। उसके बाद में मैंने आपको लाइव ट्रेडिंग के जो वीडियो है थ्रू the algo ये करके दिखाए थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई। तो हम लोग algo trading को और थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं प्लेटफॉर्म अल्गो टेस्ट से। अब अल्गो टेस्ट के प्लेटफॉर्म को हम डिटेल में देखेंगे। अल्गो टेस्ट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप लोग स्ट्रेटेजी बिल्ड कर सकते हो, उसे बैक टेस्ट कर सकते हो और उसे डिप्लॉय भी कर सकते हो। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म फ्रेंड्स, मैं कोई आपको यहाँ पे पेड प्रमोशन बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, मेरा कोई लेना देना है नहीं उन लोगों के साथ। This is the one of the kind of decent platform जो हम लोग यूज कर सकते हैं। हाँ, ऑब्वियसली कुछ लिमिटेशन है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि जो इंडिकेटर बेस्ड या प्राइस एक्शन बेस्ड आपके अगर कोई अल्गोज है जो जनरली ऑप्शन बाइंग में लोग यूज करते हैं, तो वो यहाँ पे बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। बट एक नया अपडेट आया हुआ है कि अगर आपके ट्रेडिंग व्यू के सिग्नल्स यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर कोई ट्रेडिंग व्यू के सिग्नल्स आप जनरेट करते हो और बाय या सेल के उस सिग्नल को आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो अल्गो टेस्ट में, और अल्गो टेस्ट आपके ब्रोकर अकाउंट में वो डायरेक्टली उस तरीके से स्ट्रेटेजी या कॉन्सेप्ट को डिप्लॉय कर सकता है और ट्रेड करेगा। तो ये काफी अच्छा नाइस कॉन्सेप्ट है, इसके ऊपर हम लोग एक स्पेशल वीडियो लाएंगे और मैं ये सारी चीजें आप लोगों को करके बताऊंगा। और इसके ऊपर फ्रेंड्स काम भी चल रहा है, हम भी कुछ सिग्नल बनाने की कोशिश कर रहे हैं ऑटो बाय सेल के, तो हम लोग इसको अल्गो टेस्ट में आगे जाके चेक भी करेंगे और आपको हम लोग इसे प्रोवाइड करने की कोशिश भी करेंगे। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि अगर आप कोई स्ट्रेटेजी बनाते हो तो बैक टेस्टिंग करते हो, देखो there are the two platform, एक स्टॉक मॉक है, अल्गो टेस्ट है, दोनों ही फेमस है। दोनों के ऊपर अगर जो भी स्ट्रेटेजी आपको इनिशियली आप स्ट्रेटेजी बना रहे हो, आपको इतना नॉलेज नहीं है, ठीक है, कि आपकी स्ट्रेटेजी कंफर्म होने के पहले जब आप बैक टेस्ट करके देखते हो तो बहुत सारी चीजें वेरिएशन करना पड़ता है। अगर आपको एक सिंपली स्ट्रैंगल बनानी है तो कौन से टाइम पे स्ट्रैंगल बनानी है, उनके प्रीमियम कितने होने चाहिए, कितने दूर के ऑप्शन आपको सेल करने हैं, उनके ऊपर स्टॉप लॉस कितना होना चाहिए, री एंट्री करनी है या नहीं।
सिंपल मोमेंटम की कंडीशन देनी या नहीं। तो ये बहुत सारी चीजें होती है जो हमें ट्रायल एंड एरर बेस पे चेक करना होता है। जो रिजल्ट बेस्ट आते हैं उसे हम लोग सिलेक्ट करके आगे की तरफ स्ट्रैटेजी को रिफाइन करते जाते हैं। ये सारा करते समय आपको बैक टेस्ट बहुत सारा करना पड़ेगा। तो इस तरीके से बैक टेस्टिंग करने का काम अगर पड़ता है तो काफी इकोनॉमिकल रेट्स में अल्गो टेस्ट आपको प्रोवाइड करता है वो बैक टेस्टिंग। हाँ, अगर आपकी स्ट्रेटेजी रिफाइन हो जाती है तो आई विल टेल यू वो सेम स्ट्रेटेजी आप अल्गो टेस्ट के थ्रू बैक टेस्ट करोगे, same strategy you can back test to stock mock to, आपको कंफर्मेशन मिलेगा। फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बता दूं कि दोनों के रिजल्ट्स में हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई चेंज आएगा। इवन मैंने तो एक इस तरीके का ट्रेड भी देखा है कि जहां पे एक ही ऑप्शन ने इतना बड़ा प्रॉफिट दिया, उस दिन मार्केट में कोई मूवमेंट नहीं थे बैंक निफ्टी में, लेकिन बैंक निफ्टी का जो हेज था उसने इतना बड़ा प्रॉफिट दिखाया हुआ है जिसकी कोई हद नहीं। तो देखो इस तरीके से जो ग्लिचेस आते हैं तो हमें वो चीज़ों के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है। अब बात करते हैं कि बैक टेस्टिंग, यहाँ पे आपको पच्चीस, अ, बैक टेस्ट तो फ्री में मिलते हैं वीक टू वीक। अगर आपको ज़्यादा बैक टेस्टिंग करनी है तो you can take the premium plan जो ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड या थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आएगा जीएसटी के साथ, जिसमें आप लोग वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ में आपको थ्री हंड्रेड क्रेडिट पॉइंट्स मिलेंगे। वो क्रेडिट पॉइंट जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो थर्टी सिक्स क्रेडिट पॉइंट्स, तो वो क्रेडिट पॉइंट्स आप लाइव ट्रेड, पेपर डिप्लॉयमेंट और बैक टेस्ट के लिए हंड्रेड पॉइंट्स आप बैक टेस्ट के लिए ले सकते हो, बाकी की चीजें आप लाइव डिप्लॉयमेंट और पेपर ट्रेड के लिए ले सकते हो। तो यहाँ पे आप आगे देखना है कि जैसे हमारा जो ब्रोकर है यहाँ पे फिनवेसिया कनेक्टेड है, अगर आप, आप यहाँ पे जाके सेटअप न्यू ब्रोकर करोगे, मेरा ऑलरेडी सेटअप किया हुआ है इसीलिए यहाँ पे कुछ आने वाला नहीं, मुझे पहले रिमूव करना पड़ेगा। लेकिन आप zerodha हो गया, फिनवेसिया हो गया, एंजल हो गया, अलाइस हो गया, जितने भी काफी फेमस ब्रोकर हाउस है इनको सबको कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। कनेक्ट करना बहुत आसान है, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है, जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जो भी डाउट्स आते हैं यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखी होती है, वहां से आप कनेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको दो कॉन्सेप्ट मिलते हैं, आपकी जो स्ट्रेटेजी है वो डायरेक्टली आप लाइव डिप्लॉयमेंट कर सकते हो, उसके लिए आपको ब्रोकर कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और मॉर्निंग पे आप सुबह नाइन ओ क्लॉक के पहले इसको जाके एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट किस तरीके से करना है, किस तरीके से वो चीजें होती है, वो भी हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। अब कभी भी जब आप स्ट्रेटेजी बनाओगे तो सीधा जाके ब्रोकर अकाउंट में डिप्लॉय कभी मत करना, उसे पेपर डिप्लॉयमेंट में जाके चेक जरूर करना, ठीक है। यहाँ पे आप गो टू पेपर डिप्लॉयमेंट करोगे तो you whatever the strategy you created you can check it, right. तो आपका जिस तरीके से लाइव ट्रेड होता है उसी तरीके से पेपर ट्रेड भी होता है, वहां पे आप लोगों को पेपर ट्रेड में पता चलेगा कि किस तरीके से रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो उसमें बहुत सारे स्लिपेजेस आ रहे हैं तो उसकी भी आइडिया वहां पे आ जाएगी, उ-, उससे आप लोग आपके स्ट्रेटेजी को और रिफाइन बना सकते हो, ठीक है। अब रही बात किस तरीके से हम लोगों को स्ट्रेटेजी डिप्लॉय करना है, तो यहाँ पे आपको डैशबोर्ड मिलता है, उसके नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, नाइन ट्वेंटी स्ट्रैडल और वीवैप।
यहाँ पे देखो ये स्ट्रैटेजी किस तरीके से बनाना है ये तो हम लोग डिस्कस जरूर करेंगे, लेकिन कोई भी जब ऑप्शन स्ट्रैटेजी हम लोग बनाते हैं, ठीक है, ये वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग होने वाला है, इंफॉर्मेटिव होने वाला है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जिन लोगों को कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है वो लोगों को डिटेल में पता चले, ठीक है। यहाँ पे आप लोग जब स्ट्रैटेजी बना लेते हो तो जनरली मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, उसको प्रैक्टिस करेंगे और पर ईयर में कितना परसेंटेज ऑफ रिटर्न बन रहा है या कितना कैपिटल के ऊपर मेरा पैसा बन रहा है, प्रॉफिट बन रहा है, वो देखने की कोशिश करते हैं। बट इसके अलावा बहुत सारे पॉइंट होते हैं फ्रेंड्स जो कहीं यूट्यूब पे कोई नहीं बताता है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर स्ट्रेटेजी को आपको लगाना है, देखो जब भी हम लोग algo trading करते हैं, यहाँ पे मीनिंग क्या होता है ना, जनरली हम लोग मैन्युअली ट्रेडिंग करते हैं तो हमारे इमोशंस वहाँ इन्वॉल्व हो जाते हैं और उन इमोशन की वजह से हम लोग ट्रेडिंग में काफ़ी मिस्टेक करते हैं और हमें ओवर ट्रेडिंग या फिर गलत ट्रेड लेना, ये सारी चीज़ें हो जाती है। अगर उन गलतियों को हमें ओवरकम करना है तो algo trading is the best system. But as well as आपको यहाँ पे ध्यान भी रखना है कि जो स्ट्रेटेजी आप डिप्लॉय कर रहे हो वो प्रॉफिटेबल होनी चाहिए। And market have the different condition, कभी मार्केट ट्रेंडिंग होता है, कभी साइडवेज होता है, ठीक है, कभी मार्केट वी टाइप की रिकवरी करता है। तो you have to understand the market condition, then you have to create your strategy, ठीक है। मैं आप लोगों को आगे कुछ स्ट्रेटेजीज भी यहाँ पे देने वाला हूँ और वो स्ट्रेटेजीज में कौन-कौन से पॉइंट चेकआउट करने चाहिए, क्या-क्या होना चाहिए, वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। अब देखो सबसे पहले अगर मुझे कोई स्ट्रेटेजी यहाँ पे लगानी है तो I can select on this 920 straddle. अब यहाँ पे बहुत सारी स्ट्रेटेजी आप लोगों को दिख जाएगी जो मैंने बनाई हुई है। Simply you have to select on the add new. अब ऐड न्यू पे जब आ जाएगा तो आपको सबसे पहले इंडेक्स मिलता है, तो you can select Nifty, bank Nifty and fin Nifty. तो बैंक निफ्टी हम लोग इसको रखते हैं। अगर आपको जो भी अंडरलाइंग है, मतलब आपको जो ऑप्शन लेने हैं वो ऑप्शन आपको स्पॉट के यहाँ से देखने हैं या फ्यूचर के यहाँ से देखने हैं, ये आप सिलेक्ट कर सकते हो। चलिए हम लोग स्ट्रैडल बनाते हैं। 200 रुपीज का कॉल सेल कर दिया, 200 रुपीज का पुट सेल कर दिया। उसके ऊपर 20% 30% एक काफी फेमस एसएल है। अगर आपने वहां पे एसएल लगा दिया 20% का तो 240 पे आपका एसएल चला जाता है। तो दूसरा जो लेग है उसका एसएल ब्रेक इवन के पास कॉस्ट टू कॉस्ट आना चाहिए, वो एक ऑप्शन होता है। आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे तो वो चीजें यहाँ पे आ जाएगी। देन स्ट्रेटेजी टाइप, आपकी स्ट्रेटेजी इंट्राडे है, बीटीएसटी है या पोजिशनल है, वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर हम लोग यहाँ पे इंट्राडे लेते हैं तो you can select the particular time frame. आपको इसको चेंज करना है तो आप इसे चेंज भी कर सकते हो, आपको जो भी टाइम लेना है आप ये ले सकते हो। हमारा टाइम यहाँ पे फिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे पहला लेग क्या होता है, आपको कितने लॉट्स करने हैं, उससे पहले टोटल लॉट्स। तो टोटल लॉट्स पे कितने लॉट्स चाहिए आपको, तो जिस तरीके से आप lot select, lot size select कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे 2 सिलेक्ट कर रहा हूँ। आपको सेल करना है या बाय करना है वो भी यहाँ पे चूज कर सकते हो। अब ऑप्शन टाइप आपका कॉल होना है या पुट होना, तो आप सबसे पहले कॉल ले लो, वीकली के करने हैं या मंथली के करने हैं या नेक्स्ट वीक का, ये भी आप सिलेक्ट कर सकते हो।
स्ट्राइक टाइप, अब यहाँ पे देखो you will get the four option. जैसे आपको स्ट्राइक टाइप यानी एटीएम चाहिए, आईटीएम चाहिए, कौन सा स्ट्राइक प्राइस आपको सिलेक्ट करना है, दैट यू कैन सिलेक्ट. दूसरा है प्रीमियम रेंज कि 50 टू 200 लेना है, 100 टू 120 लेना है। उसके बाद क्लोजेस्ट प्रीमियम, अगर आपको 100 रुपीज़ का, 150 रुपीज़ का, 200 रुपीज़ का जो भी प्रीमियम सेल करना है, आप अगर 200 करोगे और ऑप्शन अवेलेबल नहीं है उस जगह पे 200 का, तो 205 पे है और दूसरा 190 पे, जो क्लोजेस्ट वन है वो सिलेक्ट कर लेगा और 205 पे ऑप्शन सेल हो जाएगा। So likewise you can straddle width का भी एक ऑप्शन आप लोगों को मिलता है, तो आपको जिस तरीके से चाहिए वो आप कर सकते हो। यहाँ आप लोग सिंपल क्लोजेस्ट प्रीमियम चाहिए तो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ का बैंक निफ्टी का एक ऑप्शन चूज करते हैं। यहाँ पे अब कोई भी लेग सिलेक्ट नहीं हुई, हमने एक प्रायर डेटा यहाँ पे डाला हुआ है, just we have to select the add leg. अभी आपकी यहाँ पे पहली लेग आई हुई है जहाँ पे दो लॉट हम लोग बाय करने वाले हैं कॉल साइड के, क्लोजेस्ट प्रीमियम सिक्स हंड्रेड रुपीज और हमारा जो इंडेक्स है वो बैंक निफ्टी है। Now you can give the condition. अब सिंपल मोमेंटम क्या होता है? सिंपल मोमेंटम क्या होगा कि जब भी आप यहाँ पे, जैसे आपकी स्ट्रेटेजी 935 को लगने वाली है, ठीक है, आपको चाहिए तो आप यहाँ पे टाइम ये कर सकते हो 916 का, तो आपकी स्ट्रेटेजी है जो 916 को लगने वाली है, 916 को एग्जैक्टली अल्गो क्या करेगा, सिक्स हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम यहाँ पे कंसिडर करेगा, ठीक है। सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास जो भी प्रीमियम अवेलेबल होगा उसे कंसिडर करेगा। और अगर आप यहाँ पे कंडीशन देते हो सिंपल मोमेंटम की, यहाँ पे देखो point up, point down, percentage up, ये सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर हम लोग ऑप्शन बाइंग कर रहे हैं तो हम लोग चाहते हैं कि सिक्स हंड्रेड रुपीज का ऑप्शन जब फाइव पॉइंट से ऊपर चला जाए, सिक्स जीरो फाइव पे चला जाए, तब मेरा यहाँ पे बाय होना चाहिए। अब देखो एग्जैक्टली क्या होता है ना, सिक्स हंड्रेड रुपीज का प्रीमियम सिलेक्ट नहीं होगा। अगर उस जगह पे फाइव नाइन्टी का प्रीमियम अवेलेबल है नाइन सिक्सटीन को, तो फाइव नाइन्टी का प्रीमियम सिलेक्ट होगा और जब भी फाइव नाइन्टी फाइव पे वो क्रॉस करेगा तो हमारा अल्गो उसे बाय कर लेगा, राइट। अब यहाँ पे सिंपल मोमेंटम आप five six seven eight point में ले सकते हो, परसेंटेज में ले सकते हो, जैसे भी आपको चाहिए। You will get the another option of the range breakout to. अब यहाँ पे आपको टारगेट प्रॉफिट्स मिलते हैं, ठीक है। अगर आपने जो भी ऑप्शन लिया है उसका अगर आपको टारगेट डिसाइड करना है तो पॉइंट में, परसेंटेज में, जो भी है, मैं यहाँ पे पॉइंट में लेता हूँ तो हमें 200 पॉइंट अगर ऊपर चला जाता है तो we have to book our profit, ठीक है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस का भी वही कॉन्सेप्ट है कि पॉइंट में है, परसेंटेज में, परसेंटेज में लोगे तो परसेंटेज में आएगा। So again I am going to select the particular stop loss in points. तो 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस हुआ एंड यहाँ पे आपको सिक्स हंड्रेड, सॉरी ये सिक्स हंड्रेड हो गया तो हम लोग इसे 200 करते हैं, तो टू हंड्रेड रुपीज का हमारा टारगेट हो गया। अब यहाँ पे क्या होता है, जब भी आपको कोई क्वेश्चन मतलब समझ में नहीं आ रहा है ट्रेल एसएल, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो you will get the whole information. तो सिंपल सिंपल ट्रेल एसएल पे सिलेक्ट करना है आपको जिस तरीके से, जैसे अगर आपका ऑप्शन जो भी यहाँ पे 5 पॉइंट्स ऊपर चला जाता है, आप अगर आपने यहाँ पे 600 का कॉल बाय कर लिया और वो 605 पे चला जाता है, 5 पॉइंट्स ऊपर गया तो आपका एसएल कितना होना चाहिए, 1 पॉइंट से ऊपर गया तो कितना होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे कंडीशन देता हूँ कि अगर हमारा ऑप्शन जो भी सिलेक्ट होगा बाइंग में वो अगर 5 5 पॉइंट से आगे जाएगा तो हमारा जो एसएल है वो 3-3 पॉइंट से ट्रेल होना चाहिए। अब यहाँ पे बहुत सारे लॉजिक आपको यूज करने पड़ते हैं, ठीक है। अगर आप बहुत ज़्यादा वन वन इस टू वन कर दोगे ट्रेल एसएल तो आपका एसएल बहुत बार चला जाएगा, ठीक है। तो आपको स्ट्रेटेजी एग्रेसिव बनानी है या सेफ्टी के साथ बनानी है, according to that you can select this particular. Re entry करनी होगा तो री एंट्री में आप चले जाओगे तो इतने ऑप्शंस आपको मिलते हैं, ठीक है। अब ये सारे ऑप्शंस मैं यहाँ पे समझा दूँ तो बहुत टाइम चला जाएगा। सिंपली ये जो पॉइंट है यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क पे चले जाना, you will get the whole information about re A S A P क्या है, री कॉस्ट क्या होता है, री कॉस्ट ये रिवर्स वाला एरो क्या होता है, री मोमेंटम क्या होता है, ये सारी चीज़ें काफ़ी डिटेल में इन्होंने दिया हुआ है। तो अभी यहाँ पे हम लोग कोई री एंट्री नहीं लेने वाले, एक ही एंट्री होगी, ठीक है। अब ये हो गया हमारा जो भी हुआ कॉल साइड में हुआ, सेम स्ट्रेटेजी पुट साइड में लगाना है। तो सिंपली मैं अब ये सारी चीज़ें लिखने से अच्छा यहाँ पे ये जो बटन है रेड एरो के नीचे, इसको क्लिक करेंगे तो हमारी सेम स्ट्रेटेजी डुप्लीकेट बन जाएगी। Just I want to select call की जगह पे पुट करना है, now the strategy is ready. अगर आप चाहते हो कि आपका जो स्ट्रेटेजी है उसमें ओवरऑल स्टॉप लॉस अगर आपके दोनों लेग चल रहे हैं और दोनों लॉस में है तो वन थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर अगर यहाँ पे लॉस हो जाता है तो हम लोग एग्जिट हो जाए होल स्ट्रेटेजी में, तो ये भी आपको, आपको ऑप्शन मिलता है। ओवरऑल ट्रेल एसएल का भी ऑप्शन मिलता है, ठीक है। Overall re entry on SL, overall target, ये सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। अब ये सारा होने के बाद आप इसे सिंपली सेव कर सकते हो। अगर आप चाहते हो इसे बैक टेस्ट करना, एक साल का बैक टेस्ट करना है तो एक साल का बैक टेस्ट कर सकते हो, या फिर आपको 2017 से बैक टेस्ट करना है तो वो भी चीज़ें आप लोगों के पास यहाँ पे अवेलेबल है। तो I am going to select from first January 2017 to 7 April 2023। सीधा बैक टेस्ट का क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे बैक टेस्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अभी हमारे बैक टेस्ट के रिजल्ट आ चुके हैं। अब यहाँ पे आपको जितना 2017 से जो बैंक निफ्टी की कर्व है किस तरीके से मूवमेंट हुई और आपका प्रॉफिट ग्राफ किस तरीके से बनते गया, ये आप लोगों को ड्रॉ डाउन होता है ना, जब आप ये प्रॉफिट बना रहे हो, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि 1,95,000 बनाया, फिर आपने 2,31,000 बनाया और 2,31,000 आपका बनने के बाद वहां पे आपका कंटिन्यू 2 या 3 दिन लॉस हो जाता है और वहां से 20,000 निकल जाएंगे, तो आपका प्रॉफिट रहेगा 2,11,000, ठीक है।
ये जो दिखाई।
तो जैसे ही यहाँ पे आप देख सकते हो 2,29,000, तो यहाँ पे टू दो तीन हजार का यहाँ पे ड्रॉ डाउन आया होगा। तो बेसिकली दिस रेड कर्व, ये जो ग्राफ बना हुआ है, ये ड्रॉ डाउन है आपके प्रॉफिट में। ऐसा नहीं है कि आपका प्रॉफिट देखो 2 लाख कम होगा फिर और बढ़ता जाएगा, लेकिन जो भी ड्रॉ डाउन आएंगे वो आप लोगों को यहाँ पे दिखते हैं। तो मैक्सिमम ड्रॉ डाउन जो है ऑलमोस्ट इस जगह पे है और विच इज अराउंड 14,000 15,000 के आसपास, ठीक है। तो ये इसकी इंटेंसिटी आपको यहाँ से पता चलती है। Now these are the results in 2017, 2018, each and every month what kind of results you are getting, you can check friends. ये जो स्ट्रेटेजी है यहाँ पे आपको एक भी लॉस नहीं दिखेगा।
ओनली 2023 में जितने भी स्ट्रेटेजीज आप देख सकते हो फरवरी मार्च में जनरली काम नहीं किया है, तो ऑलमोस्ट मैक्सिमम स्ट्रेटेजी यहाँ पे लॉस में ही है। But you can see from 2017 to 2022 यहाँ पे कभी भी यहाँ पे लॉस नहीं था, बट यहाँ पे लॉस अभी शो कर रहा है। Now the important point is, जब आप ये देखोगे, ठीक है, अब यहाँ पे आप टोटल देखना है कि 4,51,000 आपका जो कैपिटल यूज हुआ है वो ऑलमोस्ट 60,000 के आसपास होना चाहिए, 60-70,000। तो आपका 2017 पे 4,51,000 बना, फिर 4,95,000, 4,60,000, 4 लाख, तो कंसिस्टेंट इसने 4 से 5 लाख रुपए के आसपास प्रॉफिट दिया हुआ है। बट जैसे ही आप 2021 में आते हो तो यहाँ पे आपको 2,73,000, but still whatever the capital you are deploying ये प्रॉफिट अच्छा है। देन 2022 में ऑलमोस्ट 3 लाख के आसपास है। अब यहाँ पे क्या होता है ना फ्रेंड्स, हम लोग इस नंबर को देखते हुए देखते हैं कि टोटल प्रॉफिट कितना है 24,70,000, बट यहाँ पे हम लोगों ने कोई स्लिपेजेस ऐड नहीं किए। अब देखो 600 रुपीज का बैंक निफ्टी का जो जब आप ऑप्शन सिलेक्ट कर 600 रुपीज सिलेक्ट किया हुआ है, हाई विक्स है या फिर आपका एक्सपायरी का दिन है, तो 600 रुपीज काफी इन द मनी हो जाएगा।
करते हो।
अगर आप in the money option bank Nifty का देखोगे, डिप इन द मनी, तो आप देख सकते हो बायर और सेलर जो होते हैं उनके बीच में प्राइस में स्प्रेड रहता है। तो ये स्प्रेड बहुत बड़ा नहीं होता है, बट एक स्प्रेड आपको जरूर मिलेगा। अब प्रॉब्लम क्या होती है, बैक टेस्टिंग में थोड़े से रिजल्ट जो हमें आते हैं उससे हम लोग हमेशा कम ही रिजल्ट पकड़ने चाहिए। अगर मैं यहाँ पे, अब यहाँ पे बहुत लोग बात करते हैं कि 1% स्लिपेज डाल दो, 2% स्लिपेज डाल दो, कोई लोग तो कहते हैं 3%। देखो इतने स्लिपेजेस नहीं होते, स्लिपेजेस हमेशा निगेटिव होंगे ऐसा नहीं होता है, slippages can be positive too, ठीक है। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, स्लिपेजेस क्यों होते हैं, जो आपने 600 रुपीज का ऑप्शन यहाँ पे खरीदा, अगर वो इलिक्विड हो तो उस वजह से वहां पे आपका स्टॉप लॉस है जो ऊपर नीचे हो सकता है। या कभी-कभी क्या होता है ना, देखो हमने स्ट्रेटेजी को डिप्लॉय किया 916 को, अब 916 को स्ट्रेटेजी डिप्लॉय कर, करेंगे तो बैक टेस्टिंग के रिजल्ट चेक होंगे 917 से, तो 916 टू 917 इसके बीच में क्या हुआ ये सारी चीजें इस बैक टेस्टिंग के सॉफ्टवेयर को नहीं पता। एट द सेम टाइम हम लोग इसको चीजों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। एज वेल एज फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होता है ना, आप लोग 600 रुपीज पे ऑप्शन बाय करते हो, लेकिन मे बी बैक टेस्टिंग में ऐसा हो कि वो ऑप्शन आपने 590 पे बाय किया हो और आप लोग यहाँ पे 590 पे, तो उस वजह से स्टॉप लॉस में भी थोड़े चेंजेस होते हैं, तो इसीलिए कभी-कभी रिजल्ट्स आपके थोड़े बहुत ज़्यादा अच्छे आ जाते हैं, तो आप लोग हमेशा उसे डिडक्ट कर सकते हो। तो अगर आप यहाँ पे 0.5% का अगर लोगे और रिकैलकुलेट करोगे, still you can get the good result 3,48,000। अब देखो यहाँ पे एक लॉस में आ चुका है, तो 8,000 का लॉस ये शायद टेन थाउजेंड का भी हो सकता है। ये टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लॉस ये फाइव थाउजेंड का भी हो सकता है। ये थ्री एटी वन और टू नाइन्टी नाइन ये प्रॉफिट तो है ही नहीं भाई, ठीक है। ये दिखने के लिए थ्री हंड्रेड प्रॉफिट है, लेकिन इस मंथ में आपको क्या लगता है लॉस तो हुआ ही होगा ड्यू टू द स्लिपेजेस। तो इस तरीके से रिजल्ट को थोड़ा सा आप लोगों को कंसिडर करना है। अब एज वेल एज बहुत सारे ऑप्शन सेलिंग की जो स्ट्रेटेजीज बनती है तो वहां पे जनरली स्लिपेजेस कम होते हैं, क्योंकि जो आपका नियर एटीएम स्ट्राइक प्राइस होती है उनमें बहुत ज़्यादा स्प्रेड नहीं मिलते। एक आध बार बहुत बड़ी मूवमेंट हो गई, बहुत बड़ा मूवमेंट आ गया और क्विक ऑप्शन कभी-कभी क्या होता है ना, हंड्रेड से सीधा one zero five, one zero nine और with in a minute, with in minute क्या विद इन अ सेकंड वो थर्टी फोर्टी पॉइंट चले जाते हैं। उस समय पे फिर आपकी स्ट्रेटेजी का जो आपका स्टॉप लॉस है वो शायद हिट ना हो, और वो हिट ना होने की वजह से वो ऑप्शन अगर जंप करता है प्राइस से तो फिर उस वजह से आपको वहां पे एक बड़ा लॉस हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को एज अ ट्रेडर हम लोगों को रेडी रहना होता है। आपके साथ भी होता होगा कि आपने कोई सेवेंटी रुपीज़ पे ऑप्शन सेल किया हुआ है और आपने एटी रुपीज़ पे एसएल लगाया और वो जंप हो गया, तो फिर आपको जनरली प्रॉब्लम निफ्टी में नहीं आती, बट फिन निफ्टी और बैंक निफ्टी में आती है क्योंकि क्विक मूवमेंट होती है। ट्रेड आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी आपकी स्ट्रेटेजी है, यहाँ पे आपको अगर यहाँ पे ये पहली स्ट्रेटेजी इसे डिप्लॉय करना है तो just you have to simple activate button. अगर एक्टिवेट का करोगे, अब यहाँ पे तो कोई शुरू होने वाला नहीं है, तो these are the execution setting. बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं सर मार्केट ऑर्डर में, देखो क्या होता है जब हम लोग सिंपल मोमेंटम का कंडीशन देते हैं तो आपने क्या किया, सिक्स हंड्रेड रुपीज का बैंक निफ्टी का ऑप्शन लिया, उसको सिंपल मोमेंटम दिया कि दस पॉइंट जब जाएगा तब उसको खरीद लो, ठीक है, फाइव पॉइंट टेन पॉइंट जो भी होगा, तो ये सिक्स हंड्रेड रुपीज के आसपास का ऑप्शन सिलेक्ट करेगा और फिर वहां पे जाके लिमिट ऑर्डर ही लगेगी। So whatever the market order you have selected but it will be converted into limit order, right. अब यहाँ पे आपको नॉर्मल में लेना है या एमआईएस में लेना है, ठीक है। यहाँ पे हमेशा ट्रेडेड ही रखना है, एग्जिट ऑर्डर आपको लिमिट में ही रखना है। अब यहाँ पे बफर टाइप होता है, बफर टाइप दो टाइप के होते हैं, एक तो पॉइंट में या फिर परसेंटेज में। अभी क्या होता है ना, आपने कोई हंड्रेड रुपीज का ऑप्शन आपने सेल किया हुआ है और उसका स्टॉप लॉस है वन फिफ्टी रुपीज, तो वन फिफ्टी रुपीज में अगर आप ट्रिगर बफर यहाँ पे वन डाल दोगे या टू कंसिडर करते हो तो वो क्या करेगा, आपका स्टॉप लॉस वन फिफ्टी है तो उसके दो पॉइंट पहले दैट इज वन फोर्टी एट पे आपका स्टॉप लॉस लगेगा स्टार्टिंग का, मतलब आपका जो ट्रिगर प्राइस है वन फोर्टी एट होगा और आपका लिमिट बफर थ्री पॉइंट्स है तो वन फोर्टी एट से तीन पॉइंट आगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। सिंपली अगर आप यहाँ वन करते हो तो आपका ट्रिगर जो होगा वन फोर्टी नाइन पे होगा और आप निकलोगे लिमिट जो होगा वन फिफ्टी टू। तो 149 टू 152 जब भी कोई प्राइस यहाँ पे हिट होगी तो आप यहाँ पे एग्जिट हो जाओगे। तो जनरली आप इसे जीरो रखते हो तो 150 टू 153 आपका स्टॉप लॉस कटने वाला है। तो ये हमेशा कभी भी algo strategy में लिमिट बफर रखना चाहिए। बैंक निफ्टी में जनरली थ्री टू फोर या फाइव पॉइंट, जिस तरीके से आप स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करते हो उस हिसाब से आपका लिमिट बफर रहना चाहिए। मैं जनरली निफ्टी में स्ट्रेटेजी बनाता हूँ और मेरा अगर सेलिंग की स्ट्रेटेजी है, मुझे पता है कि लिक्विडिटी अच्छी होती है, कौन से मैं ऑप्शन सेल कर रहा हूँ, तो I can go with the one point buffer two, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाद में यहाँ पे आपको मॉनिटरिंग कंटिन्यूस रखना है, frequency five second it is okay. तो जो भी लेग है यहाँ पे ये सेटिंग्स आप कर सकते हो और इसको सेव एंड एक्टिवेट कर सकते हो। जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा तो आपको यहाँ पे आपका पैनल दिखेगा। You can switch all the trades, जितने भी लेग्स आप इसे मैनुअल में सिलेक्ट कर सकते हो या फिर इसे क्लोज भी कर सकते हो। ये सारी चीजें आपको पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन की थी। तो यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पेपर ट्रेड में जाओगे तो पेपर ट्रेड में आप कोई भी स्ट्रेटेजी एक्टिवेट कर सकते हो एंड पोर्टफोलियो में अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो you will get the different portfolio. अगर मुझे कोई चाहिए तो मैं नया पोर्टफोलियो बना सकता हूँ, जो भी नाम आपको देना है वो नाम, और जो भी स्ट्रेटेजीज आपको सिलेक्ट करनी है वो सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे क्रिएट कर देना है, ठीक है। तो ये सबका कॉम्बिनेशन जो है, ये कॉम्बिनेशन यहाँ पे, ये तीनों स्ट्रेटेजीज यहाँ पे एक पोर्टफोलियो में आएगी। Then you can backtest this particular portfolio and you will get the information कि ये पूरे का पूरा तीन जो स्ट्रेटेजीज है या छह स्ट्रेटेजीज या दस स्ट्रेटेजीज है, इनका कॉम्बिनेशन किस तरीके से काम करता है, क्या रिजल्ट्स आपके आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये सारी इंफॉर्मेशन आपको हेल्पफुल हुई होगी, तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है। एंड फ्रेंड्स आपको algo trading रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस है या कुछ डाउट्स है एंड इवन Intraday ट्रेडिंग से कुछ आपको प्रॉब्लम्स आती है तो let me know in the comment section, I will try to answer it out. And friends अगर कोई बड़ी प्रॉब्लम आपको है और वो सभी लोगों को आती है तो I will create a detail video on that. इस algo trading के जर्नी को आगे लेके जाएँगे और बहुत सारी चीजें यहाँ पे आने वाली है। मैं आगे आपको स्ट्रेटेजीज भी देने वाला हूँ, एक बाइंग की हो सकती है या सेलिंग की हो सकती है, जो भी स्ट्रेटेजीज होंगी मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड भी जरूर करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स चैनल को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।